बिग बॉस 13 जो कि काफी टेड़ा है दोस्तों आपको बता देएं कि बिग बॉस 13 के घर के अंदर आब कैप्टन सी टास्क ने दस्तक दे दी है और यहाँ पर कैप्टन सी टास्क के अंदर काफी कुछ हमें देखने को मिलने वाला है यहाँ पर आप लोगों को वो अग्रेशन देखने को मिलेगा जो आप से पहले आपने कभी देखा ही नहीं होगा जे लोस तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर शेहनाज गिल के अग्रेशन के बारे में जो कि अब तक आप लोगों ने इतना नहीं देखा होगा बट इस बार शेहनास काफी ज़ादा गुस्से में हमें नजर आई है और साथी में आपको बता देने कि कैप्टन्सी के लिए वो काफी अच्छे तरीके से और काफी ज़ादा एंकरेज होकर काम कर रही है और इस टास्क को पूरा कर रही है पहले बात कर देने हैं स्टास्क के बार में कि आखिए टास्क है क्या है यहांपर अभी दाविदारों को जो कंटेस्टेंट है उनको मार्स जो क्रह बना दिया गया है घर के अदर अब उसमें से पानी निकालकर अपने-acon² när में सेव करना है और जिसका container काफी ज़्यादा भरा होगा जिसका container में सबसे ज़्यादा पानी होगा वो इस task को चीत कर captaincy का दाविदार बन जाएगा लेकिन यहाँ पर बात यह है कि इतना easy task big boss कभी नहीं देते हैं यहाँ पर दूसरे contestants उस contestant के container को फैक सकते हैं और पानी गिरा सकते हैं उससे उन्हें कोई भी फरक नहीं होगा लेकिन यहाँ पर इसी चलते लड़ाई होने वाली है शेहनास और विशाल आदत्यस सिंग की दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर बात आती है कि सबी लोग अच्छे तरीके से पाने इखटा करते होगे नजर आते हैं लेकिन यहाँ पर विशाल सभी के container से फैक्टे होगे नजर आने वाले हैं और इसी के चलते हैं जब वो शेहनास के पास आते हैं तो शेहनास वो वो container फैक्टने के लिए कहते हैं और यहाँ पर शेहनास अपने container को फैक्टने नहीं देती हैं और काफी अच्छे से उसे पकड़ कर बैट जाती हैं लेकिन विशाल इतने ज़्यादा चड़ जाते हैं कि यहाँ पर शेहनास को चोट लग जाती है और वो ने कहते वे नजर और इसी के चलते हैं पर अब शायद काफी जादा दिक्कते आने वारी है विशाल को क्योंकि विशाल के अगे इस नहीं पर शेहनास खड़ी हुए नजर आ रही है और वो जब उने काफी जादा इलिटेट करती है तो विशाल का मुझ देखने लाइक होता है आपको क्या ल जाले